नमस्कार साथियों, तो आज है 26 अक्टूबर 2024। बात करेंगे इस वीडियो पे डिफेंस सेक्टर की दो दिग्गज कंपनी। आइए एक एक करके देख लेते हैं मामला क्या है। सबसे पहले शुरुआत करेंगे हम सबकी डार्लिंग यानी हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड HAL की शेयर लास्ट डे देखिए एकदम से शुरुआत में गिर गया था, 4100 का जो क्रूशियल सपोर्ट लेवल था उसके नीचे पहुंच गया था 11 बजे के आसपास। उसके बाद देखिए इसमें एकदम से ग्रेजुअली रिकवरी हुआ, ऑलमोस्ट ढाई परसेंट के आसपास रिकवर किया और शेयर क्लोजिंग दिया चार हज़ार एक सौ बिरासी रुपये पे, लगभग zero point three six percent थोड़ा सा नीचे कमजोरी के साथ। बेल की बात करें, ये तो पूरा शॉक कर रख दिया, मतलब शुरुआत में हमने देखा था तकरीबन कितना, हाँ चार पाँच परसेंट तो गिर गया था। उसके बाद अगर आप कैलकुलेट करके देखेंगे ना, लगभग सात परसेंट के आसपास रिकवरी भी कर गया। ये देखिए six point nine one percent, approximately सात परसेंट। देखिए लास्ट डे शेयर क्लोजिंग दिया दो सौ पचहत्तर रुपये पचपन पैसे पे, डेढ़ परसेंट से ज़्यादा तेज़ी के साथ, वो भी इतना गिरने के बावजूद भी। आइए एक एक करके सबसे पहले हम न्यूज़ कवर करेंगे, उसके बाद सीधा हम टेक्निकल एनालिसिस करेंगे। अच्छा, HAL के ऊपर जो सबसे पहला न्यूज़ ये है कि एफ एस, देखिए एफ एस का सेलिंग लगातार बाजार में बढ़ रहा है। ये एक बहुत बड़ा मैं कहूँगा कारण है जो कि बाजार लगातार नीचे की तरफ जा रहा है। पीएसयू सेक्टर, क्या प्राइवेट, क्या स्मॉल कैप, क्या मिड कैप, हर एक क्षेत्रों पे दोस्तों गिरावट देखने को मिला। बट HAL की रिसेंटली जो रिपोर्ट आउट हुआ, पहले आप देखिए, ये देखिए सितंबर 2024 की रिपोर्ट, प्रमोटर यानी सरकार की स्टेक एकदम सेम है 71.64%, बट अगर आप ध्यान से देखेंगे ना, ये देखिए एफएस का स्टेक इंक्रीज हुआ। जून क्वार्टर में कितना था 11.68%, सितंबर क्वार्टर में कितना हुआ 11.85%, जहां पे दूसरे शेयर पे हमने देखा था एफएस का स्टेक काफ़ी रिड्यूस हुआ था, काफ़ी कम हुआ था। एफआईएस ने लगातार बाई किया है HAL की शेयर। और उसके साथ साथ ये बात भी सही है कि दूसरे जो बड़े निवेशक यानी डीआईएस के पास पहले जितना स्टेक था 8.81%, वो रिड्यूस होके 8.37% पे पहुंच चुका है। और हमारे रिटेल इन्वेस्टर्स उनके पास जो स्टेक था वो भी काफ़ी इंक्रीज हुआ, 7.86% से बढ़ते हुए 8.13% पे पहुंच चुका है। ये दोस्तों सबसे पहला इंपॉर्टेंट रिपोर्ट है जो कि एफएस का स्टेक HAL की शेयर में इंक्रीज हुआ। दूसरा दोस्तों, जैसे कि आपको मालूम होगा लास्ट डे आपके बेल की रिजल्ट आउट हुआ, अब HAL का भी तो रिजल्ट आउट होगा ना। HAL ने दोस्तों अपने रिजल्ट की डेट जो है वो डिक्लेयर कर दिया। चलिए सबसे पहले मैं आपको डेट दिखाता हूँ, जिनको नहीं मालूम देख लीजिए और थोड़ा सा याद रखना। किधर गया, हाँ ये देखिए, तो HAL अपना रिजल्ट प्रेजेंट करेगा क्वार्टर टू का 14 नवंबर 2024 को। नहीं जूम नहीं हो रहा है, 14 नवंबर 2024 को। आप सभी को मैं एक छोटा सा रिक्वेस्ट करूंगा, चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। 14 नवंबर बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे ही कंपनी के द्वारा रिजल्ट आउट होगा सबसे पहले मैं आपको वीडियो के साथ शेयर करूंगा इसी चैनल के ऊपर। और दोस्तों आप अगर मुझे फॉलो करना चाहते हो तो फॉलो कर सकते हो थ्रू Instagram and Facebook, उसका लिंक भी आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जरूर फॉलो करके रखना, because जो इंस्टेंट अपडेट होता है, इमीडिएट अपडेट, वो सबसे पहले मैं आपको वहाँ पे स्टेटस में दे दूंगा। ओके, अच्छा उसको छोड़ छोड़ के नॉर्मल जो रेगुलर दो इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, देखिए ये कल रात का न्यूज़ है, पच्चीस तारीख का न्यूज़, पहले आप डेट देखिए, पच्चीस तारीख रात का न्यूज़ है। Tejas mark one A first seen with E L L, एक बेसिकली मॉडल नंबर है, यहाँ पे आप देख सकते हो model number, self protection jamming pod and Astra mark one B V R missile. ये बेसिकली एक बहुत ही हाई टेक्नोलॉजाइज्ड, ठीक है, एक प्रोडक्ट है जो कि वहाँ पे इंस्टॉल किया जाएगा। और दूसरा न्यूज़ भी दोस्तों काफ़ी मिलता जुलता है, ये देखिए ये है दूसरा न्यूज़, ये आज सुबह का न्यूज़ है छब्बीस अक्टूबर दो हज़ार चौबीस का। Astra mark one to become main B V R A A M S, जो मेन जो वहाँ पे basically air to air missile है ना, होता है ना air to surface air to air, तो same air to air missile जो है एकदम advance technology Astra mark one A, ये दोस्तों इंस्टॉल होगा on Tejas mark one A squadron पे। ये दोनों अच्छी अपडेट है। अब देखिए, अच्छा लास्ट डे क्या हुआ था, बेल की रिजल्ट आउट हुआ था और रिजल्ट क्योंकि देखिए ड्यूरिंग मार्केट में आया था, बेल की शेयर भी देखिए एकदम से जंप किया। अब बेल की रिजल्ट दोस्तों मतलब किसी को उम्मीद ही नहीं था, इवन मार्केट की जो एक्सपेक्टेशन था ना उसको भी बीट कर दिया, इतना बढ़िया परफॉर्मेंस किया। खास करके मैं कहूंगा बेस्ट एवर परफॉर्मेंस दिया बेल ने मार्जिन की सेगमेंट पे। अच्छा जिन्होंने नहीं देखा रिजल्ट, पहले मैं आपको शॉर्ट में एकदम फटाफट दिखा के रखना चाहता हूँ। सितंबर दो हज़ार तेईस लास्ट ईयर पे जहाँ पे बेल की टोटल इनकम का नंबर था चार हज़ार नौ करोड़, इस बार देखिए एकदम बढ़ के चार हज़ार छह सौ पांच करोड़ पे पहुंच चुका है, जो कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेस पे भी एक डिसेंट टाइप की ग्रोथ रखा। मोस्ट इंपॉर्टेंटली कंपनी की मार्जिन इतना ब्रॉड हो चुका है, अब जरा सोच के बताइए, बड़े कंपनी है, बड़ा इनकम जनरेट करता है, उसके अकॉर्डिंग अगर आधा परसेंट एक परसेंट भी चेंज होता है ना, बहुत ज्यादा फर्क पड़ता है प्रॉफिट के अंदर। यहाँ पे सीधा सीधा आप देख सकते हो क्वार्टरली बाईस परसेंट से इंक्रीज होके थर्टी परसेंट पे पहुंचा और ईयरली बात करें पच्चीस परसेंट से बढ़ के तीस परसेंट पे पहुंच चुका है। और जिसके चलते एक्चुअली जो मार्केट की एस्टिमेट आया था अलग-अलग ब्रोकरेज द्वारा, उसको ऐसे चुटकियों में ब्रेक करके रख दिया। लास्ट ईयर में देखिए कंपनी की नेट प्रॉफिट कितना था, सात सौ नब्बे करोड़, इस बार देखिए इतना ब्रॉड हो चुका है, फोर डिजिट तक पहुंच चुका है, जो कि इसके पहले अगर आप चेक करेंगे ना क्वार्टर टू में कभी भी कंपनी फोर डिजिट में प्रॉफिट जनरेट नहीं किया था, हमेशा क्वार्टर फोर में ही होता है। ज़्यादातर डिफेंस सेक्टर की परफॉर्मेंस अच्छा होता है, but quarter one quarter two उतना खास नहीं होता। पर इस बार अगर आप देखिए एक हज़ार तिरानवे करोड़ की प्रॉफिट जनरेट कर लिया, जो कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे भी बहुत बढ़िया रहा। तो इस बार देखिए उम्मीद ये भी है, क्योंकि देखिए सेक्टर तो सेम है, आप पहले इसके पीछे कारण को समझिए, सेक्टर जोन जो है ना वो तो सेम है, सेक्टर सेम है, तो यहाँ पे उम्मीद ये है कि इस बार एच एल की रिजल्ट भी दोस्तों काफी बढ़िया हो सकता है और मोस्ट इंपॉर्टेंटली मार्जिन जो है वो और ज्यादा ब्रॉड हो सकता है। आइए मैं आपको थोड़ा सा एच एल एंड बेल की जो टेक्निकल एनालिसिस करके समझाता हूँ, कहाँ पे रेजिस्टेंस है, कहाँ पे सपोर्ट है। तो चलिए मैं आपको सीधा चार्ट पैटर्न पे लेके चलता हूँ। ओपन कर लिया एच एल की।
लास्ट तीन महीने की कैंडलस्टिक चार्ट पर। अब देखिए एच एल की शेयर में ना जितना गिरावट होना था वो अक्टूबर की फर्स्ट वीक बोलिए या सितंबर की आखिरी हफ्ता बोलिए हो चुका है, क्योंकि उसके बाद देखिए शेयर में कोई डिक्लाइन नहीं हुआ। मतलब इस पर्टिकुलर जोन को देखिए, ये देखिए इस पर्टिकुलर जोन को देखिए, एच एल की शेयर देखिए बीच बीच में थोड़ा थोड़ा करके देखिए रिकवर, यहाँ पे गिरावट के बाद थोड़ा सा रिकवर करने की कोशिश, फिर से पुराने लेवल पर पहुँच गए। तो मतलब न्यू जो लो है वो टच नहीं किया। तो इमीडिएट बात करें जो क्रूशियल रेजिस्टेंस कहाँ पे, पहले आप इंडिकेटर्स को देखिए, जो आपको मैं बार बार कहता हूँ ना इंडिकेटर्स का जो यूजेज है वो आप सीख लीजिए, है ना। तो यहाँ पे आप देख सकते हो इसके पहले भी देखिए जब जब शेयर में ऊपर की तरफ मूवमेंट हुआ था, हर बार देखिए शेयर या तो ब्लू कलर के लाइन यानी इंडिकेट करता है आपकी ट्वेंटी डेज की E M A, E M A मतलब एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज को, और रेड कलर की लाइन आपको दिख रहा है ये इंडिकेट करता है फिफ्टी डेज की ई एम ए। यहाँ पे देखिए बार बार हिट हो रहा है, रिजेक्शन मिल रहा है, रेजिस्टेंस, फिर देखिए शेयर में गिरावट हो रहा है। तो उसके अकॉर्डिंग सबसे पहले रेजिस्टेंस आप खुद बताइए, आपके सामने मैं रख रहा हूँ कौन सा नंबर, ऑलमोस्ट फोर्टी फोर हंड्रेड के आसपास, चार हज़ार चार सौ, है ना। उसके ठीक ऊपर आप देखिए फिफ्टी डेज के में, तो नेक्स्ट रेजिस्टेंस कहाँ पे, ऑलमोस्ट साढ़े चार हज़ार। तो दो क्रूशियल जो रेजिस्टेंस हमें मिल गया, नंबर वन ऑलमोस्ट यहाँ पे चौवालीस सौ, दूसरा नंबर टू साढ़े चार हज़ार पे, ये दो दोस्तों रेजिस्टेंस हो गया। अब बात करेंगे सपोर्ट कहाँ पे है। एक तो देखिए सपोर्ट पॉइंट हमें एकदम साफ साफ यहाँ पे दिख रहा है, एक चार हज़ार पचास के आसपास, जो कि लास्ट ऑलमोस्ट, अ, एक डेढ़ महीने पे यहाँ पे तीन, तीन बार सपोर्ट मिला था। और अगर आप थोड़ा और ब्रॉड करके देखेंगे ना चार्ट पैटर्न को, तो आप देख पाएंगे कि चार हज़ार के नीचे भी थोड़ा सा फॉल किया था मई के महीने पे। उसके बाद देखिए शेयर पीछे मुड़ के नहीं पहुंचा, मतलब नहीं देखा, सीधा सीधा ऊपर की तरफ मूवमेंट दिया था। ये जो लेवल था ये था आपका तीन हज़ार सात सौ पचास के आसपास, ठीक है। तो एक तो लेवल हमें मिल गया चार हज़ार पचास के आसपास सपोर्ट, दूसरा सपोर्ट मिल गया तीन हज़ार सात सौ पचास पे। क्लियर हो चुका है। अब बात करेंगे आपका बेल। बेल क्या होगा, क्योंकि कंपनी की रिजल्ट अच्छा हुआ। आप देखिए यहाँ पे मैं बार बार कहता हूँ कंपनी की रिजल्ट अच्छा हो रहा है, ख़राब हो रहा है, बट यहाँ पे बहुत ज़्यादा प्रभावित होता है रिजल्ट ब्रोकरेज ने जिस टाइप की रेटिंग देगा, जिस टाइप की टारगेट देगा नेक्स्ट डे उसके ऊपर। तो I think कि ब्रोकरेज ने अगर ठीक ठाक टारगेट दे दिया, जिसका उम्मीदें सबसे ज़्यादा है, because एक तो मार्केट एस्टिमेट को बीट किया प्रॉफिट के सेगमेंट पे, इनकम के सेगमेंट पे, दूसरा मार्जिन काफ़ी ज़्यादा ब्रॉड हो चुका है, ठीक है। तो मतलब कहने की कुछ नहीं है, मतलब ब्रोकरेज ये नहीं बोल सकते कि, अ, मार्जिन कम हो चुका है, इवन ऑर्डर बुक भी काफ़ी इंक्रीज हो चुका है, ठीक है। तो आशा रखता हूँ कि बेल की शेयर में ठीक ठाक एक तेज़ी होगा। तो अगर तेज़ी हुआ, सबसे पहला जो क्रूशियल रेजिस्टेंस लेवल, इसके पहले भी आप देख लीजिए एच एल की तरह बेल की शेयर भी हर बार देखिए कहाँ पे रेजिस्टेंस मिला, ये सारे इंडिकेटर्स पे ध्यान से देखिए, सारे इंडिकेटर्स पे। तो इंडिकेटर्स का नंबर कहाँ पे निकल के आ रहा है अब आप खुद देख के खुद डिसाइड कीजिए। ये देखिए सबसे पहले ट्वेंटी डेज़ की एम ए, साइड में नंबर क्या है टू एट्टी, उसके ऊपर ठीक देखिए फिफ्टी डेज़ की एम ए, कहाँ पे नंबर टू एटी एट, यानी लगभग दो सौ नब्बे। तो दो सौ नब्बे और दो सौ अस्सी दो इंपॉर्टेंट क्रूशियल रेजिस्टेंस मिल गया। नीचे की तरफ रिसेंटली हमने देखा लास्ट डे लो भी टच किया था ऑलमोस्ट टू फिफ्टी फाइव के आसपास। ये दोस्तों एक तगड़ा सपोर्ट मिल गया। अब ये दोनों ही कंपनी दोस्तों बहुत अच्छी कंपनी है। बस आप लोगों को एक ही रिक्वेस्ट करूंगा, रिक्वेस्ट रहेगा मेरे तरफ से, ये जो टफ सिचुएशन है ना इसको बस मैनेज कर लीजिए।
इसको जो मैनेज कर पाएगा वही आगे बढ़ेगा, बाकी लोग ऐसे ही साइडलाइन हो जाएगा। टफ सिचुएशन ही हमेशा स्ट्रॉन्ग बनाता है इंसान को। बाकी दोस्तों इस वीडियो को वाइंड अप करता हूँ। आप चाहे तो मुझे फॉलो कर सकते हो through Instagram and Facebook, link आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स मिल जाएगा। फिलहाल मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।